हेलो जय हिंद छात्रों, welcome है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों यहां पर I T I छात्रों के लिए वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट नोटिस मैं यहां पर लेकर आ चुका हूं, जो कि I T I छात्रों के कमेंट्स देखने के बाद ही मैं वीडियो लेकर आ रहा हूं। यहां पर I T I छात्र काफ़ी परेशान हैं क्योंकि I T I का मार्कशीट सर्टिफिकेट जारी कर दिया गया दो हज़ार तेईस का, और जिन छात्रों का यहाँ प्रॉब्लम्स आ रही है, किसी का यहाँ पर मार्कशीट डाउनलोड नहीं हो पा रहा है, तो किसी का सर्टिफिकेट डाउनलोड नहीं हो रहा है, किसी का यहाँ पर पुराना मार्कशीट डाउनलोड हो रहा है, और यहाँ पर किसी का रिजल्ट में पास है लेकिन फिर भी फेल दिखा रहा है मार्कशीट में। तो उनको क्या करना है, कैसे उनको मार्कशीट मिलेगा, क्योंकि उनका यहाँ पर I T I अभी तक क्लियर नहीं हुआ है सेमेस्टर वालों का, और उन्हें ही यहाँ पर प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। तो ऐसे में I T I छात्र काफ़ी परेशान है, करे भी तो क्या करे I T I छात्र। तो आपको कुछ नहीं करना है, वीडियो को पूरा एंड तक देखना, तभी आप लोगों को मालूम हो पाएगा, क्योंकि आपको हंड्रेड परसेंट सोल्यूशन यहाँ पर आपको मिल जाएगा इस वीडियो को देखने के बाद। तो आप सभी को वीडियो कंप्लीट देखना, तभी आप लोगों को मालूम हो पाएगा। उससे पहले आप चैनल पर नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हुए हमारे चैनल को, तो आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको नीचे सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है, उसको दबा के ऑल पर सेट कर लेना है और आप तक I T I की डेली अपडेट्स पहुंचती रहेगी आप लोगों के पास। तो आइए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं फाइनली आप लोगों को बता दूं कि जितने भी छात्रों का यहाँ पर I T I का रिजल्ट आने वाला था, तो बिल्कुल सही आप लोगों को जानकारी मेरे चैनल पर आपको बताई गई थी, तो उसी दिन आप लोगों का रिजल्ट जारी हुआ है। और आप लोगों का मार्कशीट सर्टिफिकेट भी मैंने ही आप लोगों को बताया था कि आप लोगों का कौन सा तारीख को कब तक आप लोगों का जारी किया जाएगा, तो फाइनली उसी दिन आप लोगों का जारी भी किया गया है। तो जितने भी छात्र मेरे चैनल से जुड़े हुए हैं उनको मालूम है कि आपको इस चैनल पर बिल्कुल सही जानकारी, सौ परसेंट सटीक जानकारी आपको मिलती है। तो आज ही आप लोग हमारे चैनल से जुड़ जाइए अभी। तो देखिए यहाँ पर I T I छात्रों को कमेंट्स आ रहे थे जो कि I T I marksheet certificate दो हज़ार तेईस को लेकर, जो कि यहाँ पर जितने भी I T I first year second year जितने भी सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं उनका यहाँ पर रिजल्ट भी आ चुका है और यहाँ पर उनका मार्कशीट सर्टिफिकेट भी जारी कर दिया गया डी टी के द्वारा। लेकिन यहाँ पर I T I छात्रों के कमेंट्स रुक ही नहीं रहे हैं। यहाँ पर देखिए उन्हें क्वेश्चन पे क्वेश्चन आ रहा है। तो देखिए उन्हें पहले I T I छात्रों क्या क्वेश्चन है, ठीक है, इसके बाद मैं आप लोगों को सोल्यूशन बताऊँगा। तो यहाँ पर देखिए मार्कशीट डाउनलोड नहीं हो रहा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर बहुत से स्टूडेंट को देखने को मिल रहा है कि उनको मार्कशीट उनका डाउनलोड नहीं हो रहा है। और दूसरा है आप लोगों का पुराना मार्कशीट डाउनलोड हो रहा है, क्या करें। तीसरा है मार्कशीट आ गया लेकिन सर्टिफिकेट नहीं आया है, कब तक आएगा। चौथा है रिजल्ट में पास है लेकिन मार्कशीट में फेल दिखा रहा है, क्या करें। तो फ्रेंड्स पहला आप लोगों को मैं बता दूं कि जिनका मार्कशीट डाउनलोड नहीं हो रहा है, तो फ्रेंड्स आप लोग लगातार ट्राई करते रहिए कंटिन्यू, क्योंकि आप लोगों को किसी भी समय आप लोगों का ट्रेनिंग प्रोफाइल ओपन हो सकता है और किसी भी टाइम आप लोगों का जो मार्कशीट सर्टिफिकेट है वो अपडेट किया जा रहा है डिस्ट्रिक्ट द्वारा। तो आप लोग अपना डाउनलोड करते रहें और अपना प्रोफाइल भी चेक करते रहें।
और कैसे आपको चेक करना है, मैं इस पर ऑलरेडी वीडियो बना दिया हूं कि आप लोग कैसे मोबाइल फ़ोन से नया मार्कशीट डाउनलोड करेंगे। तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर मेरे आई बटन पर आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर मेरे एंड स्क्रीन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से भी जाकर आके आप लोग वीडियो देख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोगों को सोल्यूशन मिल गया कि जिनका मार्कशीट डाउनलोड नहीं हो रहा है उनको क्या करना है। तो उनको इंतज़ार करना है, क्योंकि डीजीटी लगातार आप लोगों का मार्कशीट सर्टिफिकेट अपडेट कर रही है और आप लोग अपना ट्रेनिंग प्रोफाइल चेक करते किसी भी टाइम आप लोगों का मार्कशीट जारी कर दिया जाएगा जिसका डाउनलोड नहीं हो रहा उनके लिए। ठीक है, और दूसरा है आप लोगों का पुराना मार्कशीट डाउनलोड हो रहा है, क्या करें। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोगों का बैक परीक्षा का जो रिजल्ट आया था उसमें आप लोगों का अगर फेल दिखा रहा है रिजल्ट में पहले ही, तो आप लोगों का मार्कशीट सर्टिफिकेट जारी नहीं किया जाएगा डीजीटी के द्वारा। आप लोग यह बात ध्यान दीजिएगा, क्योंकि जब तक आप लोग पास नहीं होंगे तब तक आप लोगों का मार्कशीट सर्टिफिकेट जारी नहीं किया जाएगा डीजीटी के द्वारा। ठीक है, तो आप लोग अगर रिजल्ट में फेल हैं तब आप लोग बैक परीक्षा की तैयारी कीजिए और आप लोग बैक परीक्षा की एग्जाम दीजिए। ठीक है, तब आप लोग पास हो जाएंगे। और यहाँ पर जिनका पुराना मार्कशीट डाउनलोड हो रहा है, जो छात्र पास हुए हैं, ठीक है, तो आप लोगों का यहाँ पर जितने भी बैक परीक्षा के स्टूडेंट हैं, अगर उन्होंने बैक परीक्षा का एग्जाम दिया है, उनका रिजल्ट में पास दिखा रहा है, लेकिन जब वो मार्कशीट डाउनलोड कर रहे हैं तो उनका पुराना मार्कशीट ही डाउनलोड हो रहा है फेल वाला, तो उनको क्या करना है। तो फ्रेंड्स आप लोगों को भी इंतज़ार करना है एक वीक का, क्योंकि एक वीक का तक आप आप सभी छात्रों का जो डीजीटी की तरफ से अपडेट आई हुई है कि आप लोगों का मार्कशीट सर्टिफिकेट अभी अपडेट किए जा रहे हैं बहुत से स्टूडेंट का, जिनका अभी नया पास हुए हैं उनका मार्कशीट सर्टिफिकेट तो जारी कर दिया गया है, लेकिन जो बच्चे बैक परीक्षा का एग्जाम दिए थे तो उनका यहाँ पर जो मार्कशीट सर्टिफिकेट है उनका अपडेट करने में थोड़ा टाइम लग रहा है। ठीक है, तो जिसकी वजह से आप लोग को इंतजार करना है एक वीक का, और आप लोग का एक वीक तक आप सभी छात्रों का नया marksheet N C B T M I S के पोर्टल पर अपडेट कर दिया जाएगा, तब आप लोग वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो आप लोग इंतजार करिए। अब यहां पर आपका मार्कशीट आ गया लेकिन सर्टिफिकेट नहीं आया। तो फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बता दूं कि आप लोगों का पहले मार्कशीट जारी किया जाता है, इसके बाद आप लोगों का सर्टिफिकेट एन एनटीसी जो है वो जारी किया जाता है। ठीक है, तो जिसका मार्कशीट आ चुका है वो एक या दो दिन बाद अपना सर्टिफिकेट भी डाउनलोड कर सकते हैं। आप लोग एक या दो दिन का इंतजार करिए, जिनका मार्कशीट आ चुका है उनका सर्टिफिकेट भी चौबीस घंटे बाद जारी कर दिए जाएंगे। ठीक है, तो आप लोगों का भी डाउट क्लियर हो चुका है। अब यहाँ पर रिजल्ट में पास है लेकिन मार्कशीट में फेल दिखा रहा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आईटीआई छात्रों को काफ़ी ये हैरान करने वाली बात है, क्योंकि रिजल्ट में पास है लेकिन मार्कशीट में फेल दिखा रहा है। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं कि आप लोगों का जो बैक परीक्षा का रिजल्ट है वो आप लोगों का आ चुका है और साथ में आप सभी छात्रों का बैक परीक्षा का मार्कशीट भी आ चुका है। तो यहाँ पर मार्कशीट मार्कशीट में फेल दिखाने का एक इशू है, क्योंकि आप लोगों का जो एग्ज़ाम हुआ था वो बैक परीक्षा का आप लोगों ने एग्ज़ाम दिया था, ठीक है। तो आप लोगों का बैक परीक्षा का एग्ज़ाम जो दिया था उसका रिजल्ट आप लोगों का जनवरी के लास्ट वीक में आप लोगों का आया हुआ है। तो उसमें अगर आप लोग फेल हैं तब आप लोगों का मार्कशीट में फेल ही आप लोगों का दिखाएगा, ठीक है। अगर आप लोग फेल हैं तो आप लोगों का फेल ही मार्कशीट में दिखाएगा, क्योंकि आप लोगों का पहले का मार्कशीट अपलोड है N C B T M I S के ऑफिशियल वेबसाइट पर। और जब तक आप लोग पास नहीं करते हैं अपना रिजल्ट में तब तक आप लोगों का वही मार्कशीट दिखाएगा और आप लोग कंफ्यूजन में रहे। आप लोग पहले पास कीजिए रिजल्ट को, इसके बाद आप लोगों का मार्कशीट नई अपडेट होकर N C B T M I S के ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएगा। लेकिन यहाँ पर I T I छात्रों का कहना है कि रिजल्ट में पास हैं लेकिन मार्कशीट में फिर भी फेल दिखा रहा है। तो फ्रेंड्स, आप लोगों का फेल दिखाने का एक इशू है, क्योंकि आप सभी छात्रों का पहले का मार्कशीट अपलोड है फेल वाला, ठीक है, इसलिए आप लोगों का फेल वाला पहले का मार्कशीट दिखा रहा है। आप लोगों का जो रिजल्ट में पास है वह मार्कशीट अभी नहीं दिखा रहा है। तो आप सभी छात्रों को इंतजार करना है, क्योंकि आप लोगों का जो एन सी बी टी बोर्ड है डी जी टी, वो आप लोगों का सभी छात्रों का आप लोगों का जो मार्कशीट सर्टिफिकेट है N C B T M I S official website पर अपलोड कर रहा है। तब आप लोगों का जैसे ही आप सभी छात्रों का मार्कशीट अपलोड हो जाता है तो आप सभी छात्रों का जो यह प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है आप सभी छात्रों का यह सही हो जाएगा, ठीक है। और मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि आप लोगों का जो ई डी और प्रैक्टिकल का जो एग्ज़ाम हुआ था उसका यहाँ पर मार्क्स जो है नोडल I T I आप सभी छात्रों का अपडेट नहीं किया है सही तरीके से, इसकी वजह से आप लोगों को ई डी और प्रैक्टिकल में काफ़ी यहाँ पर आपको प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। तो I hope आप लोग थोड़ा इंतज़ार करिए समय का, इसमें समय लग सकता है क्योंकि डी जी टी यहाँ पर अपना काम कर रही है, लेकिन आप लोगों को मालूम है कि डी जी टी काम बहुत स्लो होता है, जिसकी वजह से I T I छात्रों को भुगतना पड़ता है यह। तो आप सभी छात्रों इंतजार करिए, आप सभी का जो कमेंट्स है इसका मैं आप लोगों को सोल्यूशन दे दिया, आप लोग इंतजार करिए। आप लोगों का एक वीक तक सभी छात्रों का जो भी पास है उनका मार्कशीट सर्टिफिकेट जारी कर दिए जाएंगे। आगे कोई भी अपडेट्स आती है मैं आप लोगों को बताऊंगा, आप लोग हमारे चैनल से जुड़ जाएं। धन्यवाद।